हेलो दोस्तों, मैं हूं परविंदर और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम फेसबुक लीड्स की जो क्वालिटी है वो कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं, यानी कि हमारे पास में ऐसे लोग आएँ जो हमारे प्रोडक्ट और सर्विसेज को परचेज भी करें, हमें हमारे साथ में बिजनेस भी करें, यानी कि क्वालिटी की लीड्स जब आएंगी तभी हमारे पास में ये सारी चीज़ें पॉसिबल हैं। तो हम कैसे इंक्रीज़ करेंगे फेसबुक लीड एड्स के अंदर जो लीड्स आती हैं हमारी, उनकी क्वालिटी को हम कैसे हम इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर मैं आपको सिंपल तीन ऑप्शंस बताऊंगा जिनके थ्रू आप अपने फेसबुक लीड एड्स की जो क्वालिटी है उसको इंक्रीज कर सकते हैं। कस्टम फॉर्म है, हमारा अपॉइंटमेंट की रिक्वेस्ट है और लीड फिल्टरिंग का ऑप्शन है। इन तीनों चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे और इनसे जो आपकी लीड्स की क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव होगी। और आप इस चीज़ को, जब आप इन तीनों चीज़ों को ट्राई करेंगे तो आप इस चीज़ को देख भी सकते हैं प्रैक्टिकली। अगर आप इन तीनों को में से किसी को भी यूज़ करते हैं तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइए। चलिए बिना देरी के हम वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस देखने के लिए। हम डायरेक्टली आते हैं अपने एड्स मैनेजर के अंदर और यहाँ पर मैं एक लीड फॉर्म ऑलरेडी बना रहा हूँ। आपको नहीं पता लीड फॉर्म क्या होते हैं, कैसे बनते हैं, तो आप ऑलरेडी जो प्रीवियस वीडियोज़ हैं उनको आप चेकआउट कर सकते हैं। लिंक एज यूजुअल आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। तो सबसे यहाँ पर हमारे सामने ऑप्शन आते हैं फॉर्म टाइप के अंदर तीन ऑप्शन आते हैं, मोर वॉल्यूम, हायर इंटेंट और कस्टम फॉर्म। तीनों के तीनों जो ऑप्शन है वो ऑलरेडी मैं एक वीडियो के अंदर एक्सप्लेन कर चुका हूं, उसके अंदर आप देख सकते हैं। लेकिन इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम बात करेंगे तीन फीचर के बारे में, कस्टम क्वेश्चन, Appointment Request और लीड फिल्टरिंग। इससे क्या होगा, जो ये तीनों ऑप्शन हैं ये हमारे इन तीनों जो फॉर्म हैं, जो तीनों फॉर्म के टाइप है, तीनों के अंदर अवेलेबल हैं। सबसे पहले हम मोर वॉल्यूम चूज करते हैं और यहाँ पर हम इंट्रो के अंदर आते हैं तो आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पर डालनी है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और उसके बाद में हम आते हैं क्वेश्चन के ऊपर। तो ये सबसे हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट इसलिए है, यहाँ पर हम कस्टम क्वेश्चन, ये देखिए जैसा ही हम यहाँ पर देखेंगे ना, यहाँ पर भी एक इन्होंने स्टार लगाया है, save time on follow up, यानी कि हम यहाँ पर एडिशनल जो, जो क्वेश्चन है वो हम पूछ सकते हैं जिनसे कि जो हमारा फॉलोअप का टाइम है वो ऑलरेडी बच जाएगा। जो भी क्वेश्चन हम फॉलोअप के दौरान पूछते हैं कस्टमर से या फिर अपनी सेल्स की जो आपकी प्रोसेस होती है उसके अंदर, तो आप यहाँ पर वो क्वेश्चन यहाँ पर पूछ सकते हैं। तो हम यहाँ पर हमारे पास में दो तरह के क्वेश्चन मिलते हैं, कस्टम क्वेश्चन है और प्रीफिल क्वेश्चन है। तो हम जो बात कर रहे हैं ये हमारे हैं कस्टम क्वेश्चन। तो यहाँ पर कस्टम क्वेश्चन ऐड करने के लिए सिंपल आपको ऐड क्वेश्चन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको चार तरह के ऑप्शन दिखाई देंगे, multiple choice, short answer, conditional और यहाँ पर अपॉइंटमेंट की रिक्वेस्ट है। आप देख सकते हैं तीनों हमारे जो ऑप्शन है वो यहाँ पर हैं। आप जितने ज़्यादा यहाँ पर, जितने ज़्यादा का मतलब है कि आप दो या तीन क्वेश्चन ईजिली पूछ सकते हैं।
और जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे कि मान लीजिए मैं सोलर के लिए ऐड रन करता हूं, तो यहां पर मैं पूछ सकता हूं कि क्या आप एक्चुअली में सोलर लगवाना चाहते हैं या फिर आप जस्ट इंक्वायरी कर रहे हैं। तो हम यहां पर एक क्वेश्चन डाल देंगे मल्टीपल चॉइस का। जैसे कि मान लीजिए ये इस क्वेश्चन को मैं यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ, आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। ऐड क्वेश्चन के ऊपर हम आते हैं, मल्टीपल चॉइस के ऊपर हम क्लिक करते हैं और यहाँ पर मैं अपना क्वेश्चन डाल देता हूँ। अब यहाँ पर यस डालता हूँ मैं और यहाँ पर नो डालता हूँ, तो अब यूजर को पता लग जाएगा। लेकिन यहाँ पर एक, एक जो इंपॉर्टेंट फीचर यहाँ पर है लीड फिल्टरिंग का, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अभी तक हमारे पास में कोई फिल्टरिंग का ऑप्शन नहीं है, सिंपल यूजर इसको फिल करेगा। लेकिन जैसे ही हम इस लीड फिल्टरिंग के ऑप्शन को ऑन करते हैं तो यहाँ पर हमारे सामने एक लीड फिल्टर का ऑप्शन आ जाता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसके ऊपर इज दिस लीड, अगर मान लीजिए उसने यस के ऊपर क्लिक किया है तो वो हमारी लीड आएगी, यानी कि वो हमारी लीड बन जाएगी। अगर वो नहीं है तो वो हमारी लीड नहीं है। अगर नो के ऊपर क्लिक करते हैं तो, तो वो हमारी लीड नहीं होगी। तो यहाँ पर क्या है, एक यू, एक जो हम एक एडिशनल जो एफर्ट है वो हम यहाँ पर डाल रहे हैं। इसी के साथ ही जो आपके अलग अलग क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं, बजट का क्वेश्चन पूछ सकते हैं, टाइमलाइन है, नीड है, जिस भी तरह का पूछना आपको क्वेश्चन पूछना है वो चीज़ें हम पूछ सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर आपका रियल इस्टेट का कोई आप प्रोजेक्ट है और रियल इस्टेट के लिए लीड जनरेट करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर उनका बजट पूछ सकते हैं। तो हम काउंट कर सकते हैं कि जिसका हायर बजट है वो हमारी अच्छी क्वालिटी की लीड होगी। जैसे कि हम यहाँ पर जो उन सभी को और जो I am not sure के ऊपर हम नॉट ए लीड हम डाल सकते हैं यहाँ पर, यानी कि एक जो फॉलोअप का प्रोसेस है, लीड हमारे पास में आएगी लेकिन यहाँ पर हमारे पास में फिल्टर हो जाएंगी। जो अच्छी लीड है उनको हम अलग से फिल्टर आउट कर पाएंगे। तो आप देख सकते हैं जो भी आपको क्वेश्चन पूछने हैं वो सारे क्वेश्चन आप यहाँ पर पूछ सकते हैं। इसी के साथ ही हम नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। तो यहाँ पर हमारा है ऐड एक क्वेश्चन के ऊपर फिर से जाते हैं और यहाँ पर अपॉइंटमेंट की रिक्वेस्ट है। जैसे ही मैं अपॉइंटमेंट की रिक्वेस्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर हम अपॉइंटमेंट की रिक्वेस्ट यहाँ पर डाल सकते हैं, best time to call you. यहाँ पर मैं एक क्वेश्चन डाल देता हूँ। अपॉइंटमेंट की रिक्वेस्ट से क्या होगा कि यूजर के पास में एक एडिशनल एक जो एक एक जो ऑप्शन है वो यहाँ पर आ जाएगा और वो यहाँ पर अपने जो फॉर्म है उसके अंदर डेट को सेलेक्ट करेगा यहाँ पर और टाइम को सेलेक्ट करेगा, यानी कि उससे जो सामने वाला यूजर है वो सीरियस होगा कि इस टाइम के ऊपर आपको कॉल आएगी। कंफर्मेशन का मैसेज हम दिखाना चाहें तो दिखा सकते हैं, अगर नहीं दिखाना चाहें तो हम इसको रहने भी दे सकते हैं। ये कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो आप इन दोनों, इन तीनों ऑप्शन को यूज़ करके जो आपकी लीड्स की क्वालिटी है उसको काफ़ी इंप्रूव कर सकते हैं। जब भी आप यूज़ करेंगे इससे क्या होगा, हमारे पास में एक सीरियस बायर आएंगे, सीरियस कस्टमर आएंगे जो कि अपने होशो हवास में, जो कि कंप्लीटली अपनी सेंसेस के अंदर जो लीड है उसको सबमिट करें, अपने डिटेल है, अपने जो भी जितने भी ऑप्शन है उनको चूज कर रहे हैं। तो ये सभी ऑप्शन आप यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। इनसे जो लीड की क्वालिटी है एब्सोल्युटली आपकी इंक्रीज होगी। इन ऑप्शन को यूज़ करके देखिए। ऐसी ही हेल्पफुल वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपका कोई भी सुझाव सजेशन है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद।